जो टाइल को पकाने के लिए उन्हें जो इनर्जी चाहिए वो उन्हें प्रदान करेगा और अटोमिक इनर्जी की बात करें यह पूरी दर से सुरक्षित है आज हमारे देश में 23 बिजली गर काम करें 1979 से हम बिजली बना रहें और भारत पूरे विश्व को लीड कर रहा है और सबसे बड़ी बात जिन पूराने जो इंसिडेंट जो हुए उनको मतलब दोहरा दोहरा कर हमारे जो देश की जनता है उसमें जो एक डर्ब जो पैदा किया जाता है वो डर्ब को मुझे दूर करना है और ये बताना है कि कोला हमारा जो 70 परसन बिजली बनाता है वो कोला आने वाले 20 सालों के बाद हमारे पास कोला नहीं है एक यूनिट में एक बतलब कोले से क्यारवन ड рукसाइब करीब वह करीबन 1000 ग्राम मिलती है उसकी वजह क्यार बन कर दिया अब हम बात करें कि हमें गैस मिलता है अब हम बात करें कि एनरजी से कितना मिलता है तो केवल 16 ग्राम मिलता है तो इस परकार से हम देखें तो तो उसके प्रडर्क्शन को देखते हुए उसकी डेमांड दिन-पर-दिन बड़ती जारी तो घमें मार्केट में रूखनाबी है इंटरनेशनल मार्केट में तिकना भी है इसके लिए मैं इसी उर्जा चाहिए जो स्तस्ती भी हो कार्बन एमिशन भी नहीं हो और हमें उर्जा सुरक्षा दे सके उसके लिए हमारे पास बहुत बड़ी ताकत है इनर्जी उसी कोई बारे में लोगों में आवर्नेस आए इसी उदेश से मैंने आज यह प्रोग्राम आज जैसे मोर्वी के अंदर जो 80-90% की जो फैक्ट्रियां है वो कोईले का यूज करते थे लेकिन कोईला मतलब पॉलूशन की वज़े से बंद कर दिया गया आज कल मतलब जो पी एंजी गैस है उसका वो लोग यूज कर रहें लेकिन आने वाले समय में उनको इस प्रकार की समश्याओं का सामदार नहीं करना पड़े और कार्बन जो एमिशन है उसको भी हम रोक पाएं उसके लिए हमारे पास बहुत बड़ा स्त्रोथ है परमाणू उर्जा का औ पाउमिक इनर्जी का नाम आती लोगों में बहुत सारी गलत फेमिया लोगों में बहुत सारा ब्रह्म पैदा हो जाता है लोगों का वीरोध हो जाता है ऐसा समश्या मोर्वी को नहीं करनी पड़े और सेरामिक फैक्रियों को चलाने के लिए बिजली चाहिए और तापी उस उसमा उन्हें चाहिए इसकी जो उनकी डिमांड है इसको अटामिक इनर्जी पूरा कर सकती है और मोर्वी के अंदर 1000 मेगावाट का उनकी मतलब रिक्वार्मेंट को देखते हुए 1000 मेगावाट का पावार प्लान बोड भी में स्टेबलिस हो सकता है को रियक्टर जो उन्ह उन्हें उसमा जो टाइल को पकाने के लिए उन्हें जो इनर्जी चाहिए वह उन्हें प्रदान करेगा और अटोमिक इनर्जी की बात करें यह पूरी दर से सुरक्षित है आज हमारे देश में 23 बिजली गर काम कर रहे हैं 1979 से हम बिजली बना रहे हैं भारत पूरे करना है और यह बताना है कि कोला हमारा जो 70 बिजली बनाता है वह कोला घ्री गर्फिर खतम हो जाएगा आने वाले 20 सालों के बाद हमारे पास कोला नहीं है एक युनिट में एक मतलब कोले से जो कार्बन हमें मिलता है करें डायोक्साइट मिलती है वह करीब एक हजार ग्राम से करीबन साड़े 400 ग्राम हमें कारबन आमिलता है अब हम बात करें कि इनरजी से कितना मिलता है और हम सोलर की बात करें तो से करीबन चीजानलिस ग्राम मिलता है तो इस प्रकार से हम देखें तो कार्बन एमिलिशन को मतलब देखते हुए कोहला बंद किया तो फ्यूचर जो यो पी एंजी गैस है इस पर भी लगाया जा सकता है और हम मैक्सिमम पी एंजी गैस जो है वो इंपोर्ट कर रहे हैं मतलब उसकी प् सब्सक्राइब नहीं हो और हमें उर्जा सुखक्षा दे सके उसके लिए हमारे पात वह बड़ी ताकत है अटॉमिक इनर्जी उसी कोई बारे में लोगों में आवर्नेस आए इसी उदेश से मैंने आज ये प्रोग्राम और्ग्राइज किया है मोर्मी के अंदर